Hello everyone, challenging series के डे 120 में आपका स्वागत है। आज का क्वेश्चन हमारा परसेंटेज पे बेस्ड है। चलते हैं आज के क्वेश्चन की ओर। जो लोग मेरे बारे में या चैलेंजिंग सीरीज राउंड के बारे में जानना चाहते हैं, इस वीडियो को पॉज करके कंटेंट को पढ़ के पूरी जानकारी ले सकते हैं। हम लोग का स्पेशल मैथ टेस्ट चल रहा है BSC ACADEMY में। जो लोग Patna से हैं इस टेस्ट का पार्ट बन सकते हैं। देखो, आज का सवाल शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा सक्सेसिव का कुछ टर्म समझाना चाहूँगा, ठीक है। देखो, चीज़ें समझनी क्या है यहाँ पे कि सक्सेसिव एक्चुअली में होता क्या है, कुछ भी इंक्रीज या डिक्रीज हम लोग करते हैं यहाँ पे x plus y x y upon में क्या हंड्रेड, और यहाँ पे इस तरीके से हम लोग फॉर्मूला लगाते हैं। एक्चुअली सक्सेसिव क्या है कि first part into second part और इसका इफेक्ट जब हम लोग को थर्ड पार्ट पे देना होता है तब वहाँ पे सक्सेसिव, मतलब फर्स्ट में इंक्रीज या डिक्रीज, सेकेंड में इंक्रीज या डिक्रीज, इसका इफेक्ट कहाँ देना है, थर्ड पार्ट में देना है, तो वहाँ पे हमारा सक्सेसिव लगता है। नॉर्मली अगर हम बोलें कि फर्स्ट पार्ट में हमने 20% का इंक्रीज कराया, ठीक है, सेकेंड पार्ट में हमने 30% का डिक्रीज कराया, तो इफेक्ट क्या आएगा, ठीक है, यानी कि हम यहाँ पे क्या लगा देते हैं, सक्सेसिव लगाते हैं। कैसे लगा दिए, 20 माइनस में 30 और ये प्लस माइनस है तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी इंटू थर्टी अपॉन में क्या हमारा 100, ठीक है। जब हम लोगों ने इसे सॉल्व किया तो इसे सॉल्व करने के बाद हमें क्या मिला, यहाँ से माइनस में 10 और माइनस में 6, that is none other than minus sixteen percent. चीज़ों को पहले ध्यान से समझना और उसके बाद फिर आगे चलेंगे हम लोग, ठीक है। जिस तरीके से सक्सेसिव जो है हमारा परसेंटेज पे लगता है, उसी तरीके से सक्सेसिव हमारा फ्रैक्शन पे भी लगता है, ठीक है। देखो ये x जो है ये क्या है, परसेंटेज है, यानी कि इसे क्या था ये 20%। ये y क्या है हमारा, y भी हमारा परसेंटेज, यानी क्या था ये 30%, ठीक है। और ये xy भी क्या है हमारा परसेंटेज में, और यहाँ पे वन बाई हंड्रेड, हम लोग जानते हैं one by hundred is equal equivalent to what, one percent, ठीक है। तो जब सब चीज़ों को अगर हम लोग फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो यही फ्रैक्शन में चेंज करने के बाद क्या होगा, मान लो फ्रैक्शन यहाँ से कुछ a बाई बी देगा x का, फिर यहाँ से इसका देगा c बाई डी देगा y का, ठीक है। प्लस में हम लोग क्या करेंगे, a बाई बी इंटू में क्या c by d. One by hundred का मतलब ही होता है कि वन परसेंट होता है, ठीक है। तो इसको भी जब हम लोग चेंज करेंगे फ्रैक्शन में तो ये तो वन का वन ही रह जाएगा, यानी वन का कोई वैल्यू है नहीं हमारा, ठीक है। तो वन परसेंट का जो फ्रैक्शन है वहाँ तो कोई वैल्यू नहीं रह गया हमारा। तो जब ये चीज़ें यहाँ पे वन की वन ही रह जानी है तो हमें चीज़ों को आगे समझना है कि जब भी कोई वैल्यू अगर परसेंटेज के टर्म्स में है उसे फ्रैक्शन में इंडिकेट करना है तो क्या करेंगे हम लोग इस तरीके से, यानी फ्रैक्शनल वैल्यू में चलते चले जाएंगे। Numerator by denominator of the first, ठीक है, एन वन डी वन से हम लोग इंडिकेट कर देते हैं। सेकंड को हम लोग अगर इंडिकेट करेंगे एन टू और डी टू से इंडिकेट कर देंगे, और अगला जो होगा एन वन बटे में डी वन इंटू में क्या एन टू बटे में क्या डी टू। जब हम लोग को फ्रैक्शन पे सक्सेसिव निकालना रहता है तो हम लोग कुछ इस तरीके से निकालते हैं, ठीक है। अब देखो आगे हम लोग चलेंगे, आगे हम लोगों को क्या बोल रहा है सवाल में कि इस सवाल में अगर हम लोग इसी को 20% को थोड़ा सा फ्रैक्शन पे करके चलते हैं, 20% का फ्रैक्शन हमारा कितना होता है वन बाई फाइव, ठीक है।
थर्टी परसेंट का हमारा कितना होता है? थ्री बाई टेन। तो अब देखो यहाँ पे हम लोग फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं। प्लस में वन बाई फाइव, ठीक है, माइनस में थ्री बाई टेन, और फिर माइनस में क्या हो जाएगा? One by five into three by ten, ठीक है। इसको सॉल्व करने के लिए नीचे इसको भी दो से गुना, इसको भी ऊपर दो से गुना कर दिए। तीन में दो चला जाएगा, यानी कितना बचेगा? एक, एक बटे में कितना? दस, निगेटिव में। यहाँ पे जब हम लोगों ने सॉल्व किया तो यहाँ पे हमें मिला माइनस थ्री बटे में कितना? फिफ्टी, ठीक है। अब फिर टेन और फिफ्टी, तो इसको भी नीचे पाँच से गुना कर दिया, इसको भी नीचे पाँच से गुना कर दिया। माइनस पाँच और माइनस तीन हमें क्या देगा? माइनस आठ बटे में कितना? पचास, ठीक है। जब पचास दे दिया हम लोगों को यहाँ पे, तो जब पचास दे दिया, अब ये हमारा क्या आया? फ्रैक्शन में आया। इसे जब हम लोग परसेंटेज में चेंज करेंगे तो कैसे करेंगे? माइनस आठ बटे में पचास गुने में कितना? हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ पे परसेंटेज लगा देंगे, यानी फिफ्टी से कट जाएगा ये दो बार में, आठ दूना ये क्या देगा हमें? सोलह परसेंट देगा विथ निगेटिव में। देखो अभी हम लोगों ने ट्वेल्व परसेंट के और ट्वेंटी और थर्टी के अकॉर्डिंग जब परसेंटेज पे निकाला था तो यहाँ भी सोलह परसेंट आए थे, फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग में निकाला तो यहाँ पे भी सोलह परसेंट है, ठीक है। बस यही बेसिक डिफरेंस मुझे समझाना था सक्सेसिव में। अब हम लोग सवाल की ओर बढ़ेंगे। देखो सवाल में क्या बोल रखा है हम लोगों का कि the price of rice is five rupees per K G, ठीक है। प्राइस जो है सवाल हमारा वो कितना है? पाँच रुपये प्रति किलोग्राम। तो फाइव रुपीज़ पर के जी मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। इट इज इंक्रीज्ड बाई, जो इंक्रीज होता है वो होता है sixteen point six six percent से, ठीक है। ये इंक्रीज होता है, जिसकी फ्रैक्शनल वैल्यू आपको मालूम है वन बाई सिक्स। तो पहले हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं कि प्राइस जब पाँच था तो इंक्रीज होके हमारा जो न्यू प्राइस हो जाएगा वो न्यू प्राइस क्या होगा? छः में एक जुट के, यानी कि फाइव इंटू क्या सिक्स प्लस वन सेवन बटे में क्या सिक्स, ठीक है। अब आगे देखो क्या बोल रहा है, due to this a family uses 57 K G less rice, ठीक है। फैमिली जो है, फैमिली का कंजम्पशन जो है वो क्या हो जाता है, 57 केजी कम हो जाता है, ठीक है। तो 57 केजी कम कर दिए, but still the expenditure is decrease. तो एक्सपेंडिचर पे जाने से पहले यहाँ पे समझो कि फ्रैक्शन जो है, कंजम्पशन जो है 57 केजी से कम हो जाता है, तो परसेंटेज भी कुछ परसेंट से कम होगा, मान लिया मैंने वाई परसेंट, जिसकी फ्रैक्शन कम होगा यहाँ पे, ठीक है, डाउन एरो कम को दिखा रहा है, जिसकी फ्रैक्शनल वैल्यू मैंने बोल दी एक्स अपॉन में वन होगी, ठीक है। वाई परसेंट का मान क्या होगा, एक्स अपॉन में वन, ठीक है। अब यहाँ से देखो कुछ कम होगा, अब यहाँ पे क्या नया आ रहा है ये हमको अभी नहीं मालूम है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, बट स्टिल द एक्सपेंडिचर, जो एक्सपेंडिचर है वो कितने परसेंट से डिक्रीज करता है, 22.22% से ही मात्र डिक्रीज करता है। 22.22% की फ्रैक्शनल वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो 22.22 कितनी हो जाएगी, टू बटे में कितनी, नाइन। ये भी डिक्रीज करा, यहाँ पे मैंने डिक्रीज लगा दिया। अब देखो यहाँ पे ये इंक्रीज, यहाँ डिक्रीज और यहाँ पे भी क्या डिक्रीज, ठीक है। अब आगे जो बोल रहा है वो बाद में करेंगे। यहाँ से हम लोग सबसे पहले देख लिए यहाँ पे कि यहाँ पे ये दो चीज़ें परसेंटेज या फ्रैक्शन में है हमारे पास, ये तीसरा चीज़ तो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा और तीसरा जब निकल जाएगा तो इसको कंजम्पशन के साथ हम लोग रिलेट कर देंगे, ठीक है। तो हमको मालूम है, क्या मालूम है, price into consumption is equal to expenditure होता है, ठीक है। अभी मैंने बताया कि इन दोनों का इफेक्ट इस पे डालना होता है, तो हम लोग क्या लगाते हैं? सक्सेसिव लगाते हैं, ठीक है। अब देखो प्राइस में हमारा जो है, अब फ्रैक्शन पे चलेंगे क्योंकि 16.66 को लगाना सक्सेसिव परसेंटेज के टर्म में बहुत डिफिकल्ट है, ठीक है। फ्रैक्शन में ही चलेंगे तो यहाँ पे हमारा सबसे पहले क्या होगा, वन बाई सिक्स का इंक्रीज किया, कंजम्पशन में एक्स का डिक्रीज किया एक्स बाई वन का, और फिर प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, minus one by six into क्या एक्स, ठीक है। जब one by six into x यहाँ पे हो गया तो वन बाई सिक्स यहाँ से हम लोग ले लिए, ठीक है। अब one by six into x हो ही गया यहाँ पे, इज इक्वल टू हमारा क्या हो गया, एक्सपेंडिचर पे इफेक्ट टू बाई नाइन से कम रहा, यानी माइनस में टू बाई नाइन लिख देना है। वन बाई सिक्स है उसको इधर ले जाओ सबसे पहले, तो उसको उधर जब ले जाएंगे तो ये वाला टर्म जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये टर्म हमको साफ साफ दिख रहा है, सॉल्व करने के बाद क्या देगा, माइनस सेवन एक्स बटे में क्या छः बराबर में माइनस टू बाई नाइन, ठीक है, और माइनस में क्या वन बाई सिक्स, इसको भी नीचे तीन ऊपर तीन से गुना कर दिए, नीचे भी दो ऊपर दो से गुना कर दिए, दो दूना चार में तीन चला जाएगा, कितना हो जाएगा सात, minus seven x by six is equal to minus seven बटे में क्या अट्ठारह, ठीक है। माइनस सेवन यहाँ से माइनस सेवन खत्म, छः से कट गया तीन बार में, यानी x का जो मान निकल गया वो कितना निकल गया वन बाई में थ्री, यानी फ्रैक्शनल निकल गई वन बाई थ्री। अब चाहो तो यहाँ से हमारा जरूरत नहीं है, लेकिन आप चाहो तो यहाँ से बोल सकते हो y का जो वैल्यू आएगा वो आएगा thirty three point three three percent. क्यों? क्योंकि वन बाई थ्री जो होता है वो thirty three point three three होता है, ठीक है। अब यहाँ से ध्यान से समझना कि x जब वन बाई थ्री निकल गई मतलब क्या वन बाई थ्री की हमारी क्या हो रही है, कमी हो रही है। वन बाई थ्री का ही मान हमें दिए हुए है ना यहाँ पे कितना फिफ्टी सेवन के जी, ठीक है। तो वन बाई थ्री का जब मान दिए हुए है तो आप ऐसे भी बोल सकते हो वन बाई थ्री जो हमारा है वो कमी हो रहा है, तो यानी कि अभी हम लोग कितना यूज़ करेंगे, टोटल अगर हमारा वन है और वन बाई थ्री की कमी हो गई तो हम लोगों ने टोटल अभी कितना यूज़ किया, टू बाई थ्री यूज़ किया, ठीक है। यानी टू बाई थ्री अभी हम लोग कितना यूज़ कर रहे हैं, टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री कैसे निकलेगा, जस्ट टू से मल्टीप्लाई करके फिफ्टी सेवन को हम लोगों ने टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमें देगा वन हंड्रेड फोर्टीन के जी, यानी एट प्रेजेंट मैंने जो यूज़ कर रहा है वो लेडी जो यूज़ कर रही है वो कितना यूज़ कर रही है, एक सौ चौदह के जी। अब मेन सवाल यहीं से शुरू होता है, द लेडी देन डिसाइडेड. देखो सवाल में साफ साफ बोला हुआ है देन डिसाइडेड मतलब क्या, कमी करने के बाद जो है उसने डिसाइड किया to sell two by third of his rice, ठीक है। उसके पास जितना राइस था उसका टू थर्ड, तो कमी होने के बाद उसके पास राइस कितना था, एक सौ चौदह किलो। एक सौ चौदह किलो का दो बटा तीन को वो क्या कर दे रही है, rice to mister Sharma, mister Sharma को बेच दे रही है, ठीक है, at a profit of twenty percent, बीस परसेंट के प्रॉफिट पे। तो रेट क्या है, सबसे पहले रेट निकालो। देखो रेट क्या है, जब वो बेच रही है उसका कम, अ, कमी करके किलो में, तो ऑब्वियस है कि प्राइस इंक्रीज करने के बाद वो किलो में कमी की, कंजम्पशन में कमी की होगी। तो प्राइस इंक्रीज करने के बाद वो कितना हो गया, फाइव इंटू कितना, सेवन बाई सिक्स। तो प्राइस इंक्रीज हो गया, नया वाला प्राइस हमारा कितना हो जा रहा है, five into seven by six, ठीक है। और इसी प्राइस पे वो क्या कर रही है, बीस परसेंट का प्रॉफिट गेन कर रही है, यानी कि यहाँ से हम लोगों ने लिख दिया वन हंड्रेड ट्वेंटी बटे में क्या हंड्रेड। और यही अमाउंट जो है मिस्टर शर्मा जो देंगे, किसको देंगे, लेडी को देंगे, ठीक है। और यही हमें निकालने बोला है, find the amount that lady got from mister Sharma, ठीक है।
तो यहाँ से ज़ीरो ज़ीरो खत्म, पाँच दूना यहाँ से दस खत्म हो जाएगा, छः से ये कट जाएगा दो बार में, और यहाँ तीन से जब आप इसे काटोगे तो तीन से ये कट जाएगा थर्टी एट बार में, ठीक है। बचा क्या हमारे पास thirty eight into seven two जा कितना fourteen, thirty eight into fourteen कितना हो जाएगा हमारा फाइव हंड्रेड थर्टी टू, और इसी के साथ हमारा जो आंसर है फाइव हंड्रेड थर्टी टू रुपीज़ और आंसर, ठीक है। चीज़ें को ध्यान से समझना है कि जब भी बड़े बड़े फ्रैक्शंस इस तरीके से परसेंटेज में दिए हुए रहते हैं sixteen point six six, twenty two point two two, इन चीज़ों को जब हम लोगों को लगाना रहता है सक्सेसिव के फॉर्म में तो जस्ट सिंपली फ्रैक्शन के फॉर्म में लगाते हैं। हंड्रेड का कोई यूज़ नहीं होता है क्योंकि सब जगह से वो हंड्रेड क्या करना है हमें गैप कर देना है, ठीक है। होप आप लोगों को ये क्लियर होगा।